चलिए मिलते हैं लिटिल ट्रंप से, जिसने बचपन से ही कड़ी मेहनत कर करके इतना बचाया कि एक ऐसा घर खरीद लिया जो एक स्क्वायर मीटर से भी छोटा था। जी हाँ, इतना छोटा कि वहां तिलचट्टे भी रहने से मना कर दें और उसमें उसकी दादी का ताबूत भी फिट ना हो सके। शुरुआत में वो एक साधारण लकड़ी का बिस्तर ही लगा पाया था, जिस पर सोने के लिए उसे हर रात खुद को मोड़ना पड़ता था। पर लिटिल ट्रंप ने हार नहीं मानी और सोचा कि चलो इस छोटे से कमरे को फुल फंक्शनल बना ही डालते हैं। सबसे पहले उसने पुराने खिड़कियों को हटा दिया और गैल्वनाइज्ड स्क्वायर स्टील से दो फ्रेम्स वेल्ड किए, जो खिड़की के एरिया से बाहर की ओर बढ़ते थे। फिर उसने अपनी आंटी से एक्सपेंशन स्क्रूज उधार लेकर इन्हें दीवार से मजबूती से जोड़ दिया और बाहर की ओर इको फ्रेंडली वुड विनीर्स से कवर किया। इस नई एक्सटेंशन के नीचे उसने पुराने कपड़े और भारी सामान स्टोर कर दिया। उसने फिर से हटाई हुई खिड़कियों को रीइंस्टॉल किया और अपनी दूसरी आंटी के घर से एक सॉफ्ट मैट्रेस उठाकर ले आया ताकि एक आरामदायक बिस्तर बना सके। बिस्तर के एक कोने में उसने एक ट्रे टेबल जोड़ी, जो ऑफिस एरिया की तरह काम करता है जब वो उस पर कंप्यूटर रखता है और साथ ही मिलाजुला सलाद खाते वक्त डाइनिंग टेबल का काम भी करता है। बिस्तर के आखिर में उसने एक अलमारी बनाई जिसमें उसने छोटे मोटे सामान को स्टोर किया। इसके नीचे उसने अपने कपड़े टांगने के लिए जगह निकाली और एक छोटी बुककेस भी फिट कर दी ताकि अतिरिक्त स्टोरेज के लिए उसका इस्तेमाल कर सके। लिटिल ट्रंप ने एक लो कैबिनेट लगाया जिसके साथ एक सीट भी थी और उसमें एक बिल्ट इन सिंक भी लगाया। उसने बर्तनों और कढ़ाई को इसके नीचे रखा और साइड में एक हिडन वाटर टैंक भी फिट किया। दीवार पर उसने एक टॉयलेट माउंट किया जो बाहरी अंतरिक्ष के एल्यूमिनियम प्लेट से बना था, जो बदबू रोकता है और वाटरप्रूफ भी है। काउंटरटॉप पर उसने एक इंडक्शन कुकर रखा और ऊपर एक कैबिनेट फिट किया जिसमें उसने मसालों और टॉयलेटरीज को व्यवस्थित तरीके से स्टोर किया, जिससे उसकी कुकिंग का अनुभव भी बेहतर हो गया। इसके साथ ही उसने बिस्तर के ऊपर एक प्रोजेक्टर माउंट किया ताकि वो लेटलेटे इंटरनेशनल ट्रेंड्स पर अपडेट रह सके। इस सेटअप ने दिखा दिया कि चाहे जगह कितनी भी सीमित हो, अगर जुगाड़ और दिमाग हो तो आप अनलिमिटेड पोटेंशियल्स को अनलॉक कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कमेंट में बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।